ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो कन्या यानी कि वर्गों के लिए अत्यंत विशेष है, क्योंकि यह वीडियो है आने वाले सप्ताह यानी कि 21 से 27 October 2024 के साप्ताहिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा आने वाला सप्ताह कन्या के लिए? जो मेरा साप्ताहिक राशिफल होता है वो प्रमुखतः चंद्रमा और उनकी गति पर आधारित होता है। चंद्रमा बहुत तेज़ भागते हैं, सवा दो से ढाई दिन में राशि बदल लेते हैं। स्वाभाविक है कि पूरा हफ्ता जो कि सात दिन का होता है, कई बार राशि बदलेंगे। चंद्रमा मन के कारक होते हैं, जिस भाव में जाते हैं उसको बहुत एक्टिवेट कर देते हैं। इसी कारण से डे टू डे एक्टिविटीज़ पर बहुत प्रभाव रहता है चंद्रमा का, और इसी कारण से साप्ताहिक राशिफल की विशेषता बहुत बढ़ जाती है। किस प्रकार से आने वाले सप्ताह को प्लान आउट करें, किस प्रकार से ज्योतिष के माध्यम से थोड़ी गाइडेंस लें, क्या अच्छा क्या बुरा संभावित हो सकता है उसका एक पहलू जानें। इन सब चीज़ों के लिए साप्ताहिक राशिफल अत्यंत विशेष होता है। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि कन्या है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को अवश्य देख सकते हैं। मेरा व्यक्तिगत मत है कि लग्न राशि से देखेंगे तो अच्छा है, इनकेस आपको नहीं पता तो चंद्र राशि से अवश्य देख सकते हैं, या जहां से आपको ज़्यादा रिलेट करता है। शुरू करते हैं। चंद्रमा आपके दसवें भाव में रहेंगे यानी कि मिथुन में। इक्कीस October शाम के छः बजे ये हो जाएगा और 24 October सुबह के एक बजे तक उनका प्रवास यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का दसवें भाव में आना वैसे अच्छा ही होता है। यहाँ पे ये उपचय भाव है तो जीवन आगे बढ़ता है, कर्म भाव है तो कर्मों की प्रधानता जागृत होती है, कर्मों में विशेष फल मिलता है। और क्योंकि लाभेश भी हैं चंद्रमा, उनका दसवें घर में आना यानी कि कार्यक्षेत्र में और कर्मों में सफलता मिलती है। यहाँ पे केवल करियर से ही संबंध नहीं देखना चाहिए, जो बाकी आपके कुछ कार्य होते हैं, जो कर्म होते हैं, जो और आप, आप कुछ भी करते हैं, जो जीवन के बाकी कार्य होते हैं, वो भी कर्म भाव से संबंधित हो जाते हैं। तो यहाँ पे कार्य क्षेत्र में और कर्मों में सभी में सफलता के योग आपके बन जाते हैं। जो लोग कोई नई जॉब ढूंढ रहे थे उनके लिए अच्छा टाइम है, जिनकी जॉब चली गई थी उसके बाद कोई नई जॉब ढूंढ रहे थे उनके लिए अच्छा टाइम है। और यहाँ से क्योंकि चंद्रमा लाभ लाभ स्थान के स्वामी होने के नाते चौथे घर को देखेंगे तो प्रॉपर्टी का लाभ, प्रॉपर्टी परचेस और घर में भी धन आने के योग आपके बन जाते हैं। तो हफ्ते का शुरुआती भाग तो आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है, इसका आपको लाभ उठाना है। दसवें घर में चंद्रमा महीने में एक बार ही आते हैं, तो वहाँ से आने वाले एक महीने के जो भी आपके पेंडिंग कार्य हैं या प्लानिंग है उन सब पर अगर आप थोड़ा सा जोर देंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो हफ्ते की शुरुआत बहुत अच्छी दिख रही है, इसका लाभ उठाइएगा। नवांश कुंडली दिखा रही है कि यात्रा के योग बनते हैं। दशांश कुंडली बता रही है कि कार्य क्षेत्र में कंट्रोल मत जाने दीजिएगा, जहां फोकस हटा वहीं पे गलतियां स्टार्ट हो जाएंगी। बिजनेस, आप प्लानिंग तो सही करते हैं लेकिन उसको एग्जीक्यूट नहीं करते, और यहाँ पे इस पर बहुत काम करने की आवश्यकता है। प्लानिंग वो कीजिए जो सच में आप कर सकते हैं। अधिकतम क्या होता है कन्या वालों के साथ प्रॉपर पर्टिकुलरली या जो भी द्विस्वभाव राशियां हैं तीन छः नौ बारह, बहुत अच्छी प्लानिंग करते हैं, लेकिन अधिकतम वो प्लानिंग या तो एग्जीक्यूट कर ही नहीं पाते या फिर ऐसी प्लानिंग होती है जो एग्जीक्यूटेबल होती ही नहीं है। तो थोड़ा सा प्रैक्टिकल होने की आवश्यकता है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, आगे के बारे में सोचिए, जो अभी झगड़े चल रहे हैं उनको भुलाकर आगे के बारे में सोचिए। द वैवाहिक जीवन ठीक है सब कुछ, लेकिन ऐसा लग रहा है बहुत बातें हैं जो डिस्कस होनी है और वो हो नहीं रही, और ये जो एक चल रहा है ना दौर जहाँ पे बातें ढंग से नहीं हो पा रही, आगे चलकर फ्रस्ट्रेशन और फिर आर्ग्यूमेंट में बहुत जल्दी बदल सकता है। जो भी बातें क्लियर करनी है कर लीजिए। स्टूडेंट्स, अपने विचारों को थोड़ा ओपन कीजिए, आप और बहुत कुछ कर सकते हैं लेकिन अभी आप खुद ही जागरूक नहीं हैं, आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, सॉरी सेहत की बात है, कफ रोग तंग करेंगे, हृदय संबंधित रोग तंग कर सकते हैं और चेस्ट की प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक में आपका अष्टम बलि है। जो लोग जॉब चेंज करने का प्रयत्न कर रहे थे, समय बहुत अच्छा है। 24 अक्टूबर सुबह के एक बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके ग्यारहवें घर में, यानी कि कर्क में, और 26 अक्टूबर सुबह के 10 बजे तक उनका गोचर वहीं पड़ेगा। चंद्रमा का ग्यारहवें घर में आना अच्छा ही माना जाता है। खुद अपने भाव में आए हैं तो ये और भी अच्छा है, और मंगल के साथ बैठे हैं जो अष्टमेश हैं, तो ये बता रहा है कि अचानक से धन की प्राप्ति है, प्राप्ति होगी। आ, मंगल नीच के हैं तो मैं ऑलरेडी वीडियो बना ही चुका हूँ, कोई बुरा नहीं होता, बल्कि यहाँ पे धन प्राप्ति ज़्यादा आ सकती है। बस ये है कि काम त्रिकोण में है तो इच्छाओं की जो जागृति है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगी, यानी कि इच्छाओं पर कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। भाई बहनों से झगड़े हो सकते हैं और लालच बहुत बढ़ जाएगा, क्योंकि अष्टम भाव अनिश्चितता दिखाता है, ग्यारहवां भाव वासनाएं हैं, इच्छाएं हैं, लालच भी है। यहाँ पे चतुर्थे ग्यारहवें घर के स्वामी खुद बैठे हैं और मंगल नीच के हैं, यानी कि नीच का क्या प्रभाव क्या हुआ, आपका लालच बढ़ सकता है, वासनाएं बढ़ सकती हैं। तो अपनी इच्छाओं पर जितना कंट्रोल कर सकते हैं उतना अच्छा रहेगा। अब यहाँ पे हमने लालच की बात करी तो राहु की दृष्टि जब आ गई तो लालच जो है ना वो इंटेंसिफाई हो जाएगा। लालच का मतलब तो देखिए बहुत कुछ होता है, एक्सप्लेन करना कभी कभी मुश्किल होता है, लेकिन मेरे हिसाब से जो हमें हमारी आवश्यकता से ज़्यादा हम जो इच्छा करते हैं ना वो लालच ही है, वासना ही है। अब वो भी कोई बुरी चीज़ नहीं है, क्योंकि हर व्यक्ति सोचता है कि कंफर्ट हो, लेकिन जब वो बहुत ज़्यादा हो जाता है ना और फिर आप उसमें सही और गलत भूल जाते हैं, वहाँ पे फिर प्रॉब्लम आती है और यहाँ पे वही दिक्कत आती हुई दिख रही है। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। लेकिन हाँ, धन कमाने के लिए, इच्छाओं की पूर्ति के लिए, इनकम को बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा समय है। गुस्सा बहुत रहेगा। मंगल चंद्रमा साथ में है, वो भी ग्यारहवें घर में। मंगल जब नीच के होता है तो क्रोध और बढ़ता है। चंद्रमा मन के कारक है और ग्यारहवां भाव क्या है, वो वृद्धि का है, तो इमोशंस भी बढ़ेंगे, गुस्सा भी बढ़ेगा, फिर उसका एक नेगेटिव प्रभाव हो सकता है। नवांश कुंडली बता रही है कि कुछ नया स्टार्ट करना है, समय अच्छा है। दशांश कुंडली कार्य क्षेत्र में जो काम अटक रहे थे पूर्ण हो सकते हैं। बिजनेस अच्छा समय है। जो मैंने कहा ना एग्जीक्यूट नहीं कर पा रहे, ये हफ्ता मध्य भाग एग्जीक्यूशन का है। लव लाइफ, पुरानी चीज़ों को क्लियर करके आगे बढ़िए। ऐसा लग रहा है कि पुरानी बातें भी हैं जो अनक्लियर हैं और आप आगे बढ़े जा रहे हैं और ये आगे चलकर आपको चीज़ें तंग करेंगी। वैवाहिक जीवन, अगर प्रॉब्लम चल रही थी उनको ठीक करने का समय है, प्रयास करना पड़ेगा। स्टूडेंट्स, बहुत अच्छा टाइम है। अगर यहाँ पे आप थोड़ा सा अपने लाइफस्टाइल को बदलते हैं ना, एक दिनचर्या अच्छी करते हैं, तो उसका आगे बहुत अच्छा प्रभाव दिखेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, बीपी की प्रॉब्लम, पेट के रोग और नसों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका भाग्य स्थान बली है तो ये अच्छा है। भाग्य स्थान बली यानी कि भाग्य का भरपूर और पूर्ण साथ आपको प्राप्त होगा। 26 अक्टूबर को सुबह 10 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके बारहवें घर में, यानी कि सिंह में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का बारहवें घर में आना एक प्रकार से बहुत अच्छा नहीं माना जाता। ग्यारहवें घर के स्वामी है बारहवें घर में, यानी कि विदेश से लाभ होगा। गुरु से केंद्र में है, यानी कि गजकेसरी योग, ये भी अच्छा है। शनि की दृष्टि है, ये थोड़ा सा कष्टकारी हो सकता है। क्यों? क्योंकि शनि छठे घर में है और चंद्रमा पर प्रभाव उनका विषयोग बनाता है। अच्छा क्या हो सकता है कि चंद्रमा लाभ स्थान के स्वामी है, शनि छठे घर के स्वामी है। कोई पैसा अटक रहा था, कोई लीगल केस अटक रहा था, कोई लीगल काम अटक रहा था, उनको पूर्ण करने का मौका मिलेगा। कॉम्पिटिटिव स्पिरिट भी रहेगी। लेकिन शनि का प्रभाव चंद्रमा पर, वो भी बारहवें घर के चंद्रमा, यानी कि थोड़ी सी उदासीनता आ सकती है। आपके दुश्मन आप पर हावी होने की कोशिश करेंगे और इनसिक्योरिटीज़ बहुत रहेंगी, तो इसका ध्यान दीजिएगा। शनि विपरीत राजयोग बना रहे हैं, यानी कि कोई अटका हुआ कार्य अवश्य आपका, स्पेशली जहाँ पे धन की बात आ जाती है, पूर्ण हो सकता है। खर्चे बहुत बढ़ेंगे हफ्ते के अंत में। नवांश कुंडली बता रही है कि आप बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन अपने आप को ही रोक लेते हैं सही टाइम पर। दशांश कुंडली सही टाइम पर मतलब कि जहाँ पे क्रूशियल टाइम है, सही मतलब कि ऐसा नहीं कि अच्छे टाइम पर, जहाँ पे आपको उस चीज़ का लाभ मिल सकता है, आप उठा सकते हैं, वहीं पे अपने आप को रोक लेते हैं। और ये बार बार हो रहा है। हर चीज़ लिमिटेड है, मौके भी लिमिटेड ही मिलते हैं, ध्यान दीजिएगा। दशांश कुंडली कार्य क्षेत्र में थोड़ा सा ट्रस्ट बिल्ड कीजिए। बहुत टाइम व्यक्ति, जो लोग जॉब करते हैं ना, बहुत टाइम उनका अपने जॉब में जाता है, तो एक अच्छा एटमॉस्फेयर होगा तो अच्छा रहता ही है। अपनी तरफ से थोड़ा सा चीज़ों को ठीक करने का मौका मिलेगा। वैवाहिक जीवन, सॉरी बिजनेस ठीक है, लेकिन थोड़ा सा फिर से कहूँगा वास्तविकता के पास आइए, आप अपने खर्चों पर थोड़ा सा कंट्रोल कीजिएगा। लव लाइफ शांत रहिएगा, जितना कम बोलेंगे उतना अच्छा है। वैवाहिक जीवन, यहाँ पे कुछ भी व्यंग्यात्मक, कड़वा, तीक्ष्ण बिल्कुल मत बोलिएगा। मजाक में भी कही ये चीज़ ना यहाँ पे बहुत बड़ा झगड़ा कराएगी। स्टूडेंट्स के लिए अत्यंत शुभ समय है, भाग्य का साथ मिलेगा। सेहत के अनुसार स्लीप डिसऑर्डर, रक्त विकार और पेट के रोग। सर्वाष्टक बारहवां घर बली है, खर्चे बढ़ेंगे लेकिन विदेश से पैसा आने के योग बन जाते हैं। उपाय स्वरूप गणेश चालीसा का दो बार पाठ करके, ओम एक दंताय नमः का ग्यारह मंत्र बार जाप करके गणपति जी को दुर्वा अर्पण कीजिएगा। आशा करता हूँ वीडियो काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।